Hello friends, Radhe Radhe, welcome back to my YouTube channel shyam kitchen and stitching. आज हम लेकर आए हैं Laddu Gopal Ji के लिए वेलवेट की बहुत ही प्यारी सी ड्रेस। तो चलिए देखते हैं किस तरह से हमें ये ड्रेस बनानी है। बहुत ही कम कपड़े में और बहुत ही आसानी से ये ड्रेस बनने वाली है। अगर आपके पास भी है कोई छोटा सा हैंकी के बराबर कपड़ा तो आप पाँच छः सात नंबर तक के Laddu Gopal Ji के लिए बहुत ही प्यारी सी ड्रेस बना सकते हैं। देखिए आप ये देख रहे होंगे मेरे पास एक स्क्वायर पीस में इतना छोटा सा वेलवेट का एम्ब्रॉयडरी वाला कपड़ा है। इसी तरह के कपड़े ईज़िली वैसे मिल भी जाते हैं मार्केट में, और अगर आपके पास कोई है तो बहुत ही अच्छी बात है। तो ये हम इतने छोटे से पीस से ही बनाने वाले हैं पाँच नंबर के ठाकुर जी के लिए ड्रेस। तो ये मैंने दस इंच का एक सर्कल कट करके रखा है आरकंडी का, और ये इसके ऊपर मैंने रखा और इसकी गोलाई के बराबर अब हम इस चकोर पीस में से एक गोल पीस कट कर लेंगे। अगर आप चाहें तो ये चकोर ड्रेस भी आप बना सकते हैं, उसके लिए आपको आरकंडी का भी चकोर पीस लेना होगा। अब मैं इसके ऊपर रखकर कटिंग से पहले ही एक सिलाई लगा रही हूँ। सिलाई लगाने के बाद हमें इसमें से एक्स्ट्रा कॉर्नर्स को कट कर देना है। और देखिए बहुत ही आसान तरीके से ये सिलाई लग जाती है गोलाई में। हल्के हाथ से आप कपड़े को पकड़ते जाइए, कपड़ा अपने आप ही घूमता चला जाएगा, आपको ज़्यादा कुछ करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। तो ये देखिए हमने ये गोलाई में स्टिच करा और अब हम इसका एक्स्ट्रा कपड़ा सब कट कर रहे हैं। तो जब तक एक्स्ट्रा कपड़ा कट करके इसको फिनिशिंग लुक देते हैं तो आपसे रिक्वेस्ट है कि फ्रेंड्स अगर आप हमारे चैनल पर फर्स्ट टाइम विजिट कर रहे हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब और बेल आइकन को क्लिक करें, जिससे आने वाले वीडियो के नोटिफिकेशन आपको समय से मिलते रहें और आप कोई भी वीडियो मिस ना करें। आप इस सर्कल को इस तरह से फोल्ड करेंगे। फोल्ड करने के बाद इस पर मार्क करेंगे गोलाई में कट करने के लिए जितनी हमें कमर चाहिए। पहले छोटा पीस कट कीजिए, जिससे कि आप बाद में मेज़र करके अगर आपको लगता है कि ये हमारे Laddu Gopal Ji की कमर पर छोटा आएगा तो इसको हल्का हल्का सा आप और कटिंग कर सकते हैं। छोटा सा कटिंग करने के बाद आप इसको एक बार लगा कर देख लीजिए कमर पे। अगर आपको लग रहा है कि ठीक है तो कोई बात नहीं, अगर लग रहा है छोटा है तो आप उसको हल्का सा कट और कीजिए। अब इसको हम इस तरह से सीधा कर लेंगे, है ना, एकदम आसान, ना प्लेट्स भरने का झंझट ना कोई वर्क करने का झंझट। वर्क वाला कपड़ा है और बहुत ही प्यारी ड्रेस बनती है। सर्दियों में हल्की हल्की जब सर्दियाँ होती हैं, अगर आप इस तरह की ड्रेस ठाकुर जी को पहनाते हैं तो बहुत ही अच्छी रहती हैं, क्योंकि अब दिवाली के साथ ही साथ हमारे ठाकुर जी के लिए थोड़ा सा हल्का सा ठंडा मौसम हो जाएगा, तो उनके लिए पहनाने के लिए मैं ये ड्रेसेस पहले ही बना कर रख रही हूँ। और देखिए रेड कलर है तो वो नवरात्रों में अगर बाय चांस मौसम थोड़ा ठंडा होता है तब भी हम इसको पहनाएंगे तो बहुत ही प्यारी सी लगेगी। नवरात्रों में रेड कलर की ड्रेसेस बहुत अच्छी लगती हैं। तो ये देखिए हमने इसको इस तरह से स्टिच कर लिया। अब बस एक बारीक सी लेस इसकी गोलाई वाली शेप पर लगा देंगे।
जो लेस लें उसमें सॉफ्टनेस होनी चाहिए, क्योंकि गोलाई में अगर आप लेस लगा रहे हैं, अगर वो हार्ड होगी तो उससे फिनिशिंग नहीं आएगी। तो ये चीज़ ध्यान में रखें कि सॉफ्ट वाली कोई बारीक लेस लें, क्योंकि इस पर ऑलरेडी इतना वर्क है कि आपको ज़्यादा कुछ करने की ज़रूरत नहीं है। आप चाहें तो लेस की जगह यहाँ पर बाहर बाहर छोटे छोटे पैच भी लगा सकते हैं। आप जिस तरह से जितना हैवी लुक देना चाहते हैं वो वर्क आप इस पर कर सकते हैं, क्योंकि बीच का बेस तो ऑलरेडी कंप्लीट है, उसमें हमें ऐसा कुछ नहीं करना है। आपको बस किनारे किनारे पर, वैसे ये बारीक सी लेस बहुत अच्छी लग रही है क्योंकि गोल्डन वर्क है तो हमने गोल्डन लेस ली है। अगर कलरफुल वर्क हो तो आप कलरफुल लगा दीजिए और सिल्वर कलर का वर्क हो तो सिल्वर लेस लगा दीजिए। तो ये हमारी लेस हो चुकी है कंप्लीट। अब हमें आगे के पोर्शन में ये गोटा लगाना है गोल्डन कलर का, क्योंकि इसमें हम फोल्ड नहीं करेंगे। यहाँ पर हम इस तरह से इसको लॉक कर देते हैं। लास्ट में थोड़ा सा कट किया, एक्स्ट्रा गोटा उसको अंदर फोल्ड किया और सिलाई लगा दी। दोनों तरफ हमें ऐसा ही लगाना है। चोली जो हम बनाएंगे आप देखेंगे जब हम ठाकुर जी को पहनाएंगे कि उनकी बाजू टाइप्स की इसमें आ जाएंगे, क्योंकि थोड़ा सा हम डाउन वाली चोली बनाएंगे जिससे कि वो उनके हैंड्स को कवर कर ले। और पगड़ी बनाएंगे बहुत ही अच्छी सी। आप जब उनकी हेयर बिग के साथ लगाएंगे तो बहुत ही प्यारी लगती है वो पगड़ी, सिंपल और सोवर। ये देखिए, अब हमें बनानी है चोली। तो चोली बनाने के लिए बहुत ही आसान सा मैं मेथड आपको बताने जा रही हूँ, एक बार ध्यान से देखें। ये देखिए, हमने छोटा सा पीस लिया, इसके साथ में अस्तर। इसका साइज़ मैं आपको मैं एक बार बता देती हूँ, दो इंच और दस इंच। दो इंच और दस इंच के दोनों पट्टियों को आपस में जोड़ लेंगे। किनारे किनारे पर हमें सिलाई लगानी है। अगर थोड़ा सा आपको लगता है कोई सा कपड़ा एक्स्ट्रा हो रहा है तो उसको कटिंग करके एकदम फिनिशिंग के साथ तैयार कीजिए। हमने इसको पलटने वाला नहीं बनाया क्योंकि ऑलरेडी ये कपड़ा मोटा होता है, तो इसको हम पलटे ना, इस तरह से बनाएं चोली आराम से, जिससे कि पहनाई भी जा सके। अब एक साइड गोटे से लॉक कर दीजिए, कट करिए। अब इसको ऐसे फोल्ड कीजिए, यहाँ से कटिंग कीजिए, एक दूसरे के ऊपर दोनों पीस को रखिए और फिर वन थर्ड पार्ट को स्टिच कर दीजिए, यानी कि तीन पार्ट्स में डिवाइड करके एक पार्ट को स्टिच करिए और बीच में से दोनों तरफ को पतला पतला सा फोल्ड कर दीजिए। ये वाली चोली मुझे सबसे अच्छी लगती है पहनाने में भी और वैसे भी इजी है बनाने में भी। अगर थोड़ा सा ढीली भी हो जाती है तब भी अच्छी लगती है और कोई दिक्कत नहीं आती इसको पहनाने में, बहुत आसानी से आप पहना सकते हैं। और बनाना तो आप देख ही रहे हैं कितना आसान होता है।
बस ये बन के एकदम तैयार हो जाती है। दोनों साइडों को फोल्ड किया, अब यहाँ से और थोड़ा थोड़ा सा इसको हम साइडों से सिल देंगे, बहुत ज़्यादा नहीं, बाजू के लिए क्योंकि छोड़ना है कि ठाकुर जी के हाथ जो हैं आराम से चले जाएं। और बाजू के लिए थोड़ा लूज़ ही छोड़ना चाहिए, अदरवाइज़ पहनाने में दिक्कत आती है। अब इसको सीधा कीजिए और इसको इस गोलाई के साथ जोड़ दीजिए। इसमें क्योंकि पेस्टिंग वगैरह कुछ लगा हुआ नहीं है, इसलिए बहुत ही आसानी के साथ ये जुड़ जाएगी। और आरकंडी लगने की वजह से इसको आप धो भी सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं आएगी। अगर आप पेस्टिंग लगाते हैं तो धोने में दिक्कत आती है। तो ये ड्रेस बनकर तैयार हो गई, बिल्कुल रेडीमेड लुक वाली। अब पगड़ी के लिए हमने छोटा सा पीस लिया, इसको इस तरह से फोल्ड करेंगे और हैंड टू हैंड इसके ऊपर लेस रख के एक सिलाई लगा देंगे। एक सिलाई से आपकी ये पगड़ी भी बनकर तैयार हो जाएगी। और इसमें कुछ चिपकाना नहीं है, कुछ नहीं, बस सुई धागे से दो टाँके लगा के ये पगड़ी हमारी एकदम से तैयार हो जाती है। डबल लेयर वाली मैं ये पगड़ी बनाऊंगी, बहुत ही प्यारी लगने वाली है। तो ये देखिए, अब जितनी गोलाई हमें चाहिए ठाकुर जी के सर पे आ जाए हमारे, उतनी हम इसकी गोलाई लेंगे। यहाँ पर एक सिलाई लगा देंगे, मशीन से ही लग जाएगी ईज़िली। ये मैं यहाँ पर एक सिलाई लगा रही हूँ, आप चाहें तो सुई धागे से लगा दीजिए अगर आपको थोड़ा दिक्कत महसूस हो तो। अब इसको यहाँ पर ऐसे एक फोल्ड देते हुए इस तरह से और इसको अंदर रख के हम सुई धागे की हेल्प से इसके साथ में जोड़ देंगे। ये देखिए, यहाँ से मैं सुई धागा पीछे से हमने लिया और इस तरह से छोटे-छोटे बारीक-बारीक टाँके अंदर अंदर लगाकर इसको हम सेट कर देंगे। तो ये थोड़ी सी एक साइड से पतली और एक साइड से चौड़ी इस टाइप की पगड़ी सिंपल सोवर सी बनकर तैयार हो जाएगी। देखिए, इसमें हमने लास्ट तक इसकी गोलाई को इस तरह से सेट कर दिया। अभी मैं आपको ये ड्रेस ठाकुर जी को पहना कर भी दिखाऊंगी कि कितने आसानी से आप इसको पहना सकते हैं और कितनी प्यारी लगती है। बहुत ही अच्छा सा लुक आता है इस तरह की ड्रेसेस का। और देखिए, क्योंकि प्लेट्स वगैरह भरने में जिनको दिक्कत आती है तो उनको इस तरह की ड्रेसेस बहुत ही सही रहती हैं बनाने में। ईज़िली आप बना भी सकते हैं, कपड़ा भी ज़्यादा नहीं लगता और टाइम भी ज़्यादा नहीं लगता। तो ये ड्रेस और पगड़ी बनकर रेडी हो चुकी है। चलिए लाला को लेकर आते हैं, पहना कर दिखाते हैं आपको। लाला आ चुके हैं हमारे। तो जैसा कि आप देख रहे हैं, ठाकुर जी बिल्कुल रेडी हैं पहनने के लिए। तो ये देखिए, इधर से हम, आप ये नहीं सोचना कि मैं इतनी जल्दी जल्दी पहना रही हूँ, वीडियो फास्ट है, बहुत ही आराम के साथ पहनाएं। और ये देखिए, ये ड्रेस बिल्कुल एकदम आसानी से पहनी जाती है और यहाँ पर आप इसको इस तरह से आप देख रहे होंगे उनके आधे आधे हाथ भी कवर हो जाते हैं इस वाली चोली से और बहुत ही अच्छी रहती है हल्की हल्की ठंड में। और मैं आपको इस पर पगड़ी लगा कर दिखा देती हूँ कि इस ड्रेस की पगड़ी ठाकुर जी को हमारे कैसी लग रही है। मैं बिना बालों के लगा रही हूँ, आप बालों के साथ लगाएं। तो I hope कि आपको आज का वीडियो पसंद आया होगा। पसंद आया तो वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करें। और आप किस तरह की कोई ड्रेस या पगड़ी या कुछ और सीखना चाहते हैं तो हमें कमेंट कर कर ज़रूर बताएं, जिससे कि हम आपके लिए उसका वीडियो अपलोड कर सकें। फिर मिलेंगे नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए राधे राधे, जय श्री। Thanks for watching.